चलिए इस खबरों में सबसे पहले बात करेंगे अजमेर की। अजमेर में पुलिस की गश्त को धता बताते हुए बदमाशों ने शहर की व्यस्ततम मार्गों में से एक वैशाली नगर में एटीएम मशीन को निशाना बनाया और इसकी भनक भी पुलिस को नहीं लग पाई, जबकि वारदात पुलिस चेक पोस्ट से महज 50 कदम की दूरी पर हुई। गनीमत ये रही कि बदमाशों ने एटीएम का सिर्फ पैनल ही खोला, हालाँकि वो नकदी नहीं निकाल पाए। अब कृष्णगंज थाना पुलिस जांच कर रही है। जानकारी के मुताबिक वैशाली नगर में स्थित बैंक ऑफ बड़ौदा के एटीएम पर आज सुबह जब एक युवक पैसा निकालने पहुँचा तो एटीएम का पैनल टूटा मिला। उसने पुलिस को इसकी जानकारी दी। पुलिस ने जब सीसीटीवी खंगाले तो उसमें नजर आया कि एक महिला और एक पुरुष ने चोरी का प्रयास किया और एटीएम का पैनल खोल दिया।
बैंक ऑफ बड़ौदा का एटीएम है, यहाँ पर बैंक भी है और एटीएम भी पास में लगा हुआ है। इसमें जो कि ये माकड़वाली किराए के पास स्थित है। इसमें लगभग साढ़े पाँच से पौने छः के बीच में दो व्यक्ति सीसीटीवी कैमरे में दिख रहे हैं, जिन्होंने एटीएम के नीचे का पैनल हटाने की कोशिश की है। कैश कुछ गया नहीं है, केवल कोशिश की है, ऊपर का जो इनका पैनल आता है वो हटा हुआ है। अब उस बारे में पुलिस जांच कर रही है कि किस तरीके से दो व्यक्ति थे, वो कहाँ से आए थे, क्या उन्होंने व्हीकल यूज किया था।
उधर जोधपुर में अपराधियों के हौसले बुलंद होते जा रहे हैं और देर रात मंडोर कृषि मंडी में व्यापारी के साथ लूट की वारदात को अंजाम दिया गया, जिसमें व्यापारी से 12 लाख रुपए की लूट की गई। इस वारदात को अंजाम देने में 007 गैंग का हाथ बताया जा रहा है। उधर पुलिस ने निशानदेही के आधार पर दो लोगों को हिरासत में लिया है और दोनों से पूछताछ चल रही है। वहीं पुलिस सीसीटीवी फुटेज खंगालने की कोशिश में जुटी है। वहीं लूट का शिकार हुए व्यापारी ननाराम ने बताया कि मैं जब कृषि मंडी से रवाना होकर रेलवे फाटक तक पहुँचा तो वहाँ पर तीन लोग आए, जिन्होंने गाड़ी के शीशे तोड़े और राशि लेकर भाग निकले।
कर पचास मिनट में मंडी से रवाना होया हूँ और रेलवे फाटक पे गया, तीन बंदा आया, मेरे को मार पीट किया और गाड़ी का शीशा भी तोड़ दिया और पैसे लेके भाग गया। पैसे हाँ बारह लाख और एक हज़ार के ऊपर हुआ। ये मेरा भाई का पैसा ये मैं तो फलोदी से लेके आया और इधर दलालों को देने के लिए। इधर ये फर्स्ट बार से आना, फर्स्ट बार से आता ये दलाल इधर नहीं आया तो मैं बोला कल दे दूँगा भाई को। तो भाई तो मेरा पीछे लोडिंग कर रहा था, मैं चले गया और वहाँ से मतलब तीन बंदा आया, मेरे को मार पीट करके पैसे लेके गया।
इस बीच एक बड़ी खबर का रुख कर लेते हैं। बाड़मेर के गुढ़ा मालानी में बजरी माफियाओं में गैंगवार और आरजीटी थाना क्षेत्र में बजरी माफियाओं में खूनी झड़प देखने को मिली है। बजरी खनन माफियाओं के दो पक्षों के बीच फायरिंग भी हुई है और जख्मी युवक की अस्पताल ले जाते वक्त बीच रास्ते में ही मौत हो गई। आरजीटी थाना क्षेत्र का हिस्ट्री शीटर था मृतक रेखा राम बेनीवाल और भाटाला गाँव में अवैध बजरी खनन को लेकर ये दरअसल विवाद हुआ था। दोनों पक्षों में करीब पंद्रह दिन पहले ही विवाद हुआ था। थानाधिकारी को हटाने की मांग पर अड़े मृतक के परिजन और आरोपियों की गिरफ्तारी तक शव नहीं उठाने की मांग पर परिजन अड़े हुए हैं। पुलिस अधिकारी मौके पर समझाइश लगातार कर रहे हैं, लेकिन परिजन अपनी मांगों पर अड़े हैं।
तो बजरी माफियाओं में खूनी संघर्ष देखने को मिला है। एक युवक की इस दौरान मौत हो गई। आरोपियों की गिरफ्तारी की मांग की जा रही है परिजनों की तरफ से। हालाँकि पुलिस के अधिकारी मौके पर मौजूद हैं जो कि परिजनों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। दरअसल युवक के शव को उठाने से इनकार कर दिया है परिजनों ने और कहा है कि जब तक आरोपियों की गिरफ्तारी नहीं हो जाती तब तक वो यहाँ से नहीं हटेंगे। हालाँकि मौके की नजाकत को देखते हुए बड़ी संख्या में पुलिसकर्मी पहुँचे हुए हैं, अधिकारी पहुँचे हुए हैं जो कि परिजनों को समझाने की कोशिश कर रहे हैं। भरतपुर के कामा से खबर है, जहाँ चोरों के हौसले बुलंद हैं और आधा दर्जन मकानों में दिया चोरी की वारदात को अंजाम। एक मकान की दीवार तोड़कर चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया। नकदी, जेवरात और मोबाइल चोरी किया। पीड़ितों ने दी कामा थाना पुलिस को जानकारी और कामा कस्बा की डंडा बहार कॉलोनी की घटना बताई जा रही है। तो भरतपुर में चोरों के हौसले बुलंद नजर आ रहे हैं। चोरी की वारदात को अंजाम दिया गया। चोर मौके से सामान चुराकर फरार हो गए हैं और अब पुलिस पूरे मामले की जांच कर रही है। और अब जोधपुर जिले के शेरगढ़ से खबर है, जहाँ रात को सोते वक्त चार लोगों ने जानलेवा हमला बोला और घायलों में दो की हालत गंभीर है और जोधपुर के निजी अस्पताल में चल रहा इलाज। केतुहमा गाँव की घटना बताई जा रही है। करीब एक दर्जन हमलावरों ने हथियारों से लैस होकर हमला किया और एक महीने पहले भी हवाई फायर करके हुआ था हमला। सरपंच चुनाव को लेकर चल रही है आपसी रंजिश और घायल भंवर सिंह की हालत चिंताजनक बनी हुई है। तो आपसी रंजिश से जुड़ा हुआ ये पूरा मामला बताया जा रहा है। रात को सोते वक्त चार लोगों पर जानलेवा हमला किया गया, जिन्हें अस्पताल में भर्ती करवा दिया गया है। जोधपुर जिले से ये अहम खबर।